हमारे चान्हो के अंचला अधिकारी थे प्रवीण कुमार, उन्होंने बिना किसी को नोटिस किए, बिना ग्राम सभा किए, बिना किसान को कोई जाने, उन्होंने रिपोर्ट कर दिया और उस ज़मीन में अभी जियाडा के द्वारा किसी बिना नोटिस किए, बिना जानकारी दिए रियाडा जियाडा के द्वारा अभी ज़मीन अधिग्रहण किया जा रहा है।
जोहार, Local Khabar में आपका स्वागत है। मैं हूं सुभाष शेखर। इस समय बंधु तीर्की जो मांडर के विधायक हैं उनके आवास में हूं और यहां पर चान्हो के बरहे गांव से कुछ ग्रामीण आए हुए हैं। इनका कहना है कि सालों पहले करीब 1955 ईस्वी के आसपास सरकार ने इन्हें खेती बाड़ी के लिए ज़मीन दान पे दिया था, लेकिन पिछली सरकार ने मोमेंटम झारखंड के दौरान उस ज़मीन को जियाडा को दे दिया। अब जियाडा उसको कैप्चर करना चाह रहा है, लेकिन ग्रामीण अब विरोध कर रहे हैं क्योंकि सरकार ने ही इन्हें खेती बाड़ी के लिए ज़मीन दिया था। ग्रामीण यहाँ पर मौजूद हैं, इन्हीं से सीधे जानेंगे, बताएंगे कि आप लोगों का जो ज़मीन है किस तरह का है और समस्या क्या आ रहा है अब।
हम लोग का ज़मीन, हम लोग हम लोग का ज़मीन तो हम लोग का पहले से आधा आजा दादा परिया से खाते आ रहा है।
एक हम्म
और भी अभी हम लोग कहाँ जाएँ जीने खाने, वही हम लोग के ज़मीन को ले रहा है सरकारी सरकार।
हम्म
जो नया सरकार अभी आया है वो ले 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 रहा है ज़मीन। और हम लोग का आधा पर आजा से हम लोग खाते आ रहे हैं ज़मीन। दो तीन पीढ़ी हम लोग का बीत गया। अब हम लोग कहाँ जाए जीने खाने, हम लोग का जीने खाने का कोई उपाय नहीं है, कोई जगह नहीं है हम लोग का।
हम्म
बस जो है सो वही है हम लोग का जीने खाने का, और वही में हम लोग बाल बच्चा पाल पोस रहे हैं और इसी में हम लोग को बाल बच्चा को देखना है, पालना है। हम लोग ज़मीन नहीं देंगे सरकार को।
आप बताएंगे कौन जमीन ले रहा है आप लोगों का और कैसे?
जियाडा कंपनी वाला जब ज़मीन को ले रहा है। पहले जो सरकार हम लोग को दिया वो हम लोग को भूमिदान में मिला था और हम लोग बरसों दिन से हम लोग कर रहे हैं। करीब करीब दो तीन पीढ़ी हम लोग का गुजर गया। खेत को हम लोग बहुत मुश्किल से बनाए हैं और हम लोग गरीब गुरबा बाल बच्चा हम लोग का कहाँ जाएंगे। पहले का सरकार जो दिया आपका सरकार है सो ले रहा है, वैसा तो नहीं होना चाहिए। हम लोग कहाँ जाएंगे, छोटा छोटा बाल बच्चा, हम लोग गरीब आदमी हैं, हम लोग मतलब का कैसे करेंगे। सरकार अगर ज़मीन को ले लेगा तो हम लोग कहाँ जाएंगे। हम लोग किसी भी हालत में हम लोग ज़मीन को नहीं छोड़ेंगे, हम लोग ज़मीन को बचाना चाहते हैं।
इनके पास को कुछ कागजात हैं, बताएंगे आपके पास कुछ कागज है, ये किस तरह का कागज है आपकी ज़मीन से जुड़ा हुआ?
जी, ये हम लोग को बिहार सरकार ने ज़मीन दिया था जो खेती बाड़ी करने के लिए, उसमें बंदोबस्ती भी करा चुके थे और पहले हाथ रसीद कट रहा था, उसके बाद बीच में रसीद कटना बंद कर दिया और अभी रियाडा कंपनी जो है किसान से ये ज़मीन छीनना चाह रहा है और इसको बारे में हम लोग को कोई जानकारी नहीं हुआ और ऐसे ही आके ना नोटिस ना मिला ना कुछ और ऐसे न ग्राम सभा हुआ और ऐसे ही आके दखल कर रहा है और किसान को कुदाना चाह रहा है। तो ऐसा हम लोग नहीं होने देंगे।
नहीं होने देंगे।
यही।
अगर ऐसा जबरन अगर होता है प्रशासन के द्वारा तो बताएंगे कि आप लोग क्या करेंगे?
क्या करेंगे और उसके बाद में हम लोग क्या करेंगे?
आत्महत्या कर लेंगे,
आते आते हत्या कर लेंगे, मर जाएंगे हम लोग।
मर जाएंगे।
बताएंगे, आप कुछ कहना चाहते हैं?
हाँ, हम लोग का बहुत दिन से पहले ज़िम्मेदारी टाइम से ही अभी संबंध संबंध दो हज़ार संबंध दो हज़ार आठ से आठ से संबंध दो हज़ार अभी कितना है?
उन्नीस सौ उन्नीस सौ सत्तर अस्सी साल पहले।
दो हज़ार अभी ना हाँ इकहत्तर बरस बहत्तर बरस हो रहा है।
अच्छा, इकहत्तर बहत्तर बरस हो रहा है। विधायक बंधु तिर्की के प्रतिनिधि हैं तपेश्वर गोप जी, बताएंगे कि इन लोगों का मसला किस तरह का है और आप यहाँ पर अपने विधायक के पास आए हैं तो उनसे क्या बात कहने वाले हैं और सरकार, मौजूदा सरकार से क्या चाहते हैं?
और रसीद फसीद सब कटा हुआ है।
देखिए, हम लोग मौजूदा सरकार से ये चाहते हैं कि जो गरीब का ज़मीन है उसे बचा बचना चाहिए और हम चाहते हैं कि नए सिरे से सर्वे हो और ग्राम सभा के माध्यम से ज़मीन अधिग्रहण किया जाए। सबसे पहले तो मैं सरकार से आग्रह करना चाहता हूं, सरकार ने जो अभी हम लोग का फ़िलहाल में जो वर्तमान सरकार है उन्होंने ए, आपको चुनाव से पहले घोषणा पत्र जारी किया था कि जो भूमिहीन हैं और गरीब हैं, जो गरमंजुरुआ ज़मीन को वर्षों से जोत कोड़ रहे हैं, चालीस साल पहले से जोत कोड़ करके अगर उसमें जीविका जीवन यापन कर रहे हैं, उससे हमारी सरकार बनती है तो हम उससे आपको पट्टा देंगे सरकार के तरफ से। ये सरकार ने, झारखंड सरकार जो अभी वर्तमान सरकार है, ये घोषणा किए थे। और मैं जो इससे पूर्व में सरकार था आपको रघुवर दास का, उन्होंने सीओ को, पूरे झारखंड के सीओ को ये आदेश किया था कि भाई जितने भी गरमंजुरुआ ज़मीन है आपके अंचल क्षेत्र में सभी का आप रिपोर्ट जमा करें। लेकिन जो हमारे चान्हो के अंचलाधिकारी थे प्रवीण कुमार, उन्होंने बिना किसी को नोटिस किए, बिना ग्राम सभा किए, बिना किसान को कोई जाने, उन्होंने रिपोर्ट कर दिया और उस ज़मीन में अभी जियाडा के द्वारा किसी बिना नोटिस किए, बिना जानकारी दिए रियाडा जियाडा के द्वारा अभी ज़मीन अधिग्रहण किया जा रहा है। हम चाहते हैं, अभी हम आए हुए हैं माननीय विधायक बंधु तिर्की जी के यहाँ, और मैं उनसे आग्रह भी किया है कि आपके माध्यम से सरकार को अवगत कराया जाए कि जो गरीब आदमी इतना दिन से सत्तर अस्सी साल से जी खा रहे हैं, जिनका तीन चार पीढ़ी गुजर गया है, उनका ज़मीन बचना चाहिए। उन्हें ज़मीन भूदान में मिला है और सरकार के द्वारा मिला है। अभी जो अधिकारी जाते हैं फील्ड में, वो कहते हैं कि नहीं सरकार हम लोग को ज़मीन दे दिया है, उससे पहले तो किसान को सरकार दिया है, आज ना आपको दिया है सरकार, इससे पहले गरीब किसान को दिया है, जो भूमिहीन है, गरीब है, उसको दिया है। इसमें पुनः विचार होना चाहिए और नए सिरे से सर्वे होना चाहिए, और नहीं तो हम लोग आंदोलन करेंगे। लास्ट में हमारे किसान देखिए, गरीब आदमी है, विकलांग आदमी, कैसे जिएंगे, कैसे बाल बच्चा पोसेंगे, कैसे बाल बच्चा पालेंगे। गरीब आदमी है, विकलांग आदमी है, लाठी पकड़ के आए हैं। देखिए उधर वो गरीब आदमी है बेचारा, सत्तर अस्सी साल का आदमी है, उनका कैसे जीवन यापन करेंगे।
चलिए, तपेश्वर जी अभी मिलने के लिए आए हैं विधायक जी से। विधायक जी से जब मुलाकात करेंगे तो उनका भी पक्ष जानेंगे कि वो सरकार से इन ग्रामीणों की बात को कैसे रखते हैं, क्या कहते हैं।